नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. दोस्तों, karwachauth 27 अक्टूबर 2018 को है और कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को मनाया जाता है और ये लगभग पूरे भारतवर्ष में ही मनाया जाता है। karwachauth का व्रत पति की लंबी आयु के लिए महिलाएं, सुहागिन महिलाएं मनाती हैं। और दोस्तों, इस व्रत का एक और फ़ायदा है, इस व्रत को करने से धन धान्य की कभी कमी नहीं होती और आयु भी लंबी होती है, स्वास्थ्य भी उत्तम रहता है। शिव पार्वती, गणेश जी और कार्तिकेय जी की पूजन किया जाता है इस व्रत में। दोस्तों, pujan vidhi हम आपको बतलाएंगे। सबसे पहले तो दोस्तों, आप सरगी खाएंगी सुबह, जैसे 27 अक्टूबर को ये व्रत है तो आप एक दिन पहले ही टोटल सामग्री ले आइए। हम अंदर सामग्री की लिस्ट भी आपको दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। और इसके अलावा हम बतला दें आपको, 27 अक्टूबर को 3 से 4 बजे की सुबह आप उठकर सरगी खाइए। आपकी सास बनाएंगी और आपको उपहार भी देंगी। अगर सास आपके साथ नहीं रहती हैं या नहीं है, आप बाहर हैं कहीं, तो आप खुद से बना के भी खा सकती हैं। इसमें आपको, अ, खीर, पूड़ी, दम आलू, हलवा, ये सब वगैरह आपको इसमें शामिल करना है। आप खा लीजिए। फिर आप, अ, संकल्प लेकर इस व्रत को शुरुआत कीजिए। सुबह स्नान करने के बाद संकल्प लेने के साथ एक मंत्र है, उसको आपको बोलना है। मम सुख सौभाग्य पुत्र पौत्रादि सुस्थिर श्री प्राप्त करक चतुर्थी व्रत महम करिष्ये। ये इस मंत्र को बोलने के बाद आप संकल्प लेकर इस व्रत को स्टार्ट कीजिए। और पूजा की विधि में जैसा कि दोस्तों हमने बतलाया 27 अक्टूबर को है और पूजन का शुभ मुहूर्त भी हमने, अ, दिया हुआ है। आप ये सामने स्क्रीन पे अभी भी आएगा, आप प्लीज़ देख लें और इसी शुभ मुहूर्त में ही आप पूजन कीजिएगा, आपको फल, अ, इसकी संपूर्ण फल की प्राप्ति होगी। अब हम बतला रहे हैं आपको पूजन कैसे करें। karwachauth के व्रत में एक पट्टा लें लकड़ी की, उसके ऊपर आप एक लाल कलर का कपड़ा वस्त्र बिछाएं और एक लोटा जल पान जल भर कर रखिए और करवे में गेहूं भर दें। करवे के ऊपर कुछ दान दक्षिणा रखें और मीठा चीज जैसे शक्कर वगैरह आप रख सकती हैं, शक्कर का भूरा। और karwachauth पूजन के लिए आप दीवार पर करवा माता की तस्वीर बनाइए या फिर आप चाहें तो एक रेडीमेड अभी मिलता है मार्केट में, आप लाके अपनी दीवार में लगा सकती हैं या तस्वीर रखिए। या फिर अगर आप नहीं ला पाई हैं तस्वीर तो फिर आप आटा और हल्दी घोल कर आप तस्वीर बना लें, दीवार में उकेर लें प्रतीकात्मक रूप से, इससे भी काम चल जाएगा। गणेश जी, माँ गौरी, इनकी आपको तस्वीर बनानी है। पूजन आप कीजिए, इन्हें आप जल अर्पित कीजिए। वैसे दोस्तों हमने एक वीडियो विस्तार से डाला हुआ है, आप देख सकते हैं उसमें pujan vidhi। इसके बाद आप हाथ में 13 गेहूं के दाने लेकर कहानी सुनिए करवा माता की।
व्रत से संबंधित प्राचीन काल से ही जो चली आ रही है कहानी, वो हमने वीडियो डाला है, आप प्लीज़ ज़रूर सुने। और व्रत के बाद ये जो आपने पूजन किया, इसके बाद कथा सुनने का बहुत ही विशेष महत्व है और पूर्ण फल आपको प्राप्त होगा। तो ये आप कथा जब सुन लेंगी तो ये जो तेरह दाने गुड़ के आपके हाथों में है और आपने जो पानी भरा कलश रखा हुआ है, वो दोनों ही उठाकर साइड में रख दे। ये आपको रात में जब आप चंद्रमा देखेंगी अर्घ्य देने के लिए, उस समय आपको ये काम आएगा। तो दोस्तों, उसके बाद आप रात में अभी इस बार करीब आठ बजे चंद्रोदय होगा, आप उस समय छलनी और एक घी का दीपक और साथ में आपको ये जो जल है लोटा का और गेहूं के दाने, तेरह दाने लेके छत पे जाना है या फिर जहाँ भी आप चंद्रमा को देख के अर्घ्य देंगी और वहाँ चलनी में चलनी की ओर से चंद्रमा को देखें और अर्घ्य दें और उसमें दीपक रखें और फिर अपने पति का मुख देखें। उसके बाद आप अपने व्रत को पति के हाथों तोड़वाएं या फिर उसके बाद जाके आप अपने जो आपके घर में भोजन बना है आप आराम से भोजन करें, लेकिन पूरे दिन आप निर्जल व्रत ही कीजिएगा। अगर आप नहीं कर पा रही हैं किसी कारण से और आपको असुविधा हो रहा है, आप अस्वस्थ हैं, तो वो बहुत कोई जल पीकर या फिर फल खाकर भी करती हैं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। आप आम व्रत की तरह ही कर सकती हैं अगर आपका स्वास्थ्य साथ नहीं दे रहा है तो। इस व्रत का एक और नियम है दोस्तों कि इस व्रत को करने के बाद लगातार करना चाहिए, बीच-बीच में छोड़कर नहीं करना चाहिए। आप फल करके कीजिए, खाकर चलेगा। और लगातार 12 वर्ष या 16 वर्ष तक करने के बाद इसका, इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। लेकिन दोस्तों एक बात याद रखिएगा, इस बार karwachauth के व्रत का उद्यापन नहीं होगा क्योंकि इस बार दो मास था। आप शायद दो मास जानती होंगी, इस बार जेठ मास दो महीने का था, इसलिए इस साल किसी नई स्त्री अगर कोई चाह रही है karwachauth का व्रत करने के लिए तो प्लीज़ आप इस बार ना उठाएं, अगले साल से स्टार्ट कीजिए, अगले साल से अच्छे मुहूर्त में है, सब कुछ ठीक रहेगा। और दोस्तों इसके बाद आप जो आप खा पी पी लीजिए और फिर अपनी सुविधा अनुसार आपने वो जो गेहूं का कलश था अपनी सास को दे दें हाथों में दक्षिणा के साथ, उनसे आशीर्वाद लें पैर छूकर। धन्यवाद।